हेलो दोस्तों मेरा नाम रोई शुकला है जैसे कि मैं पहले आज के तीन मेने पहले मैं नोड़ा में जॉब करता था मार्केटिंग में और ठीक ठाक सेली कमाता था तो मैं उदर से वापिस आगया अपने गाओं में जो है कि मुझे गाओं में कुछ करना है तो जिसकी वज़े से मैं इधर आया तो मुझे लगत कुछ जमीने खाली थी तो मैंने फूल के जो है गेंदे का थोड़ा बेरन डाल द में इसको देखता था तो अभी क्या है अभी जो है इसकी इंडिया की बात करें तो इसकी इंडिया में जो है उसका सीधा सीधा एही मतलब होता है कि सेल्फ डिपेंट हो के कुछ ऐसी क्रेटिविटी करना जो कि आपके लिए यूसफुल हो जो कि आपके लिए और आपके फ और इधर में आप सबको दिखाऊंगा मैंने बहुत सारे पेड लगा रखे हैं तो आज रिजल्ट इसका यह है कि मैं जो है फूल से 70 रुपए केजी तक मैं इसको बेच रहा हूं मार्केट में आप यह देखिए बहुत अच्छा फूल मैंने ट्रैल वेस पे इसको लगाया है तो मुझे इसका अच्छा रिजल्ट मिला यहां पर बहुत अच्छा लगता है मुझे मैं सुबा साम में इधर ही बैठता हूं और यह मेरा गार्डन है और जैसे कि आप देख रहे हैं कि फूल तोड़ा जा रहा है अभी मैं भी फूली तोड़ तोड़ रहा था तो आप थोड़ी बहुत भी अगर बेरण डाल के इसको करेंगे तो उनको खाने पिने का घर पे खर्चा चलाने का कोई भी इसू नहीं आएगा जिससे कि वह 200-300 रुपे डेली कमा सकते हैं तो मैं यहीं बताओंगा मैं वैसे UPSC का स्टूटेंट भी हूं पढ़ाई भी करता हूं स थोड़ा पास लाइए यह इसका फूल देखिए इस पर यह जो है वह बैठ रहे हैं मतलब थोड़ा अच्छा लग रहा है इस पर इस पर तितलियां वगरा आ रही है और यह सुगर का भी मैंने पेड़ लगा रखा है जैसे कि इन फ्यूचर में जैसे जिसको सुगर होता है अगर इसके पत्तियों को पिएंगे तो क्या कहते हैं सुगर उनका कंट्रोल में रहेगा और और मैं इधर आपको दिखाऊंगा आप इधर आईए आप इधर से देखिए यह बहुत बढ़ी लोकेशन लग रहा है कि माज दूसरे तीसरे दिन मैं इसको तोड़ता हूं मार्केट में नियरवाय में बहुत ज़्यादा जूर नहीं जाता जो भी साधी विवाम में और इसको लेके जाते हैं तो अच्छा उनको प्रॉफिट म जाता है और जो भी हूँ चावज दान जहां का पानी का दिकत है वहां जो है इसको अगर आप लगाएंगे तो यूज कर सकते हैं आपके लिए बढ़िया होगा सबके लिए बढ़ा होगा मैंने करके दिखाया आपकर मेरा रिजल्ट मेरे सामने देख रहा है लेकिन यह कु कॉछ बैठने से नहीं होगा तो आप चीजों को यूटलाइज करना सिखें के जिएक उसको यूटलाइज करना सिखें मेरे कहने का मतलब है बनाहिए जैसे कि मेरे बुल में पूल की कटिंग हो रही थी गुलाब की तो मैंने इदर डेड़ सु पेड़ छोटे चोटे लगा दिये हैं और सब में फूल भी आ गया है आपको दिखाऊ थोड़ा पांस लेके आई यह अब यह देखिए यह इसके छोटे-छोटे फूल भी आ गये है इसके छोटे-छोटे फूल यह सिर्फ मैं ट्रायल पे लगाया हूं जो कि मुझे लगता है कि अगर एक गंटे भी आप इसमें देंगे और सही और लॉजिक में देंगे तो पिर आपके लिए अच्छा होगा और थोड़ा तितलिया भी दिखाऊ आपको वेराइटी तिलियों की भी दिखा रहा हूं कि ने जैसा कि मैंने अभी आप सबको दिखाया कि मैंने कैसे किया कैसे कर रहिए मतलब मने इसको मैंने तविac penis की लिए लिए और इसका थी उरती है और जब कि मुझे बहूत अच्छा लगता है सुबह साम के टाइम में यहां पर बैढ़ता हूं तो मुझे घरकी किनारे कारे पूल की खेती हो या अच्छा लगे गार्डेन टाइप में तो अगर इसको बड़े पैमाने में किया जाए तो काफी प्रॉफिटेबल रहेगा मैं मेरे कहने का मतलब यह है जो लोग घर पे इधर गाउं से बिलॉंग करते हैं उनके जौब की बहुत कम होती है तो जो बाहर है जा करatto करते हैं साल 2 3 साल जिससे कि कारियर पर बहुत सारा के पढ़ता है पढ़ाजी कभी दिक्कत होती है और जित छेतर करनाचा जाते बहूत लोग है और मेरे की अरभ जकिह करते हैं सुबसार मुंको यह पोर्सिनिटी मिलें जो चोटे मोटे खे पाधा दन्डेक में इधर की तरफ जो है बहुत सारी प्रॉब्लम में जैसे कि सुबह उड़ते ही लोग चले जाते हैं बाहर चाय पीने और कुछ करने सिर्फ गपसप में चला जाता है पूरा दिन मैं किसी को कुछ बोल नहीं रहा हूं मेरा कहने का मतलब यह है कि यह एक प्रॉब्लम है जिस आचे कि इन फिचर भिट जब जो ज्हाली बन जाएगी तो बाहर से वह चले जाएंगे इई अगरिकल्चर के लिए फवसल के लिए नुक्सान दे धना होती हैं वह जो निलगाए होती फफ़सल को बरबात कर देते है तो फ़सल को मैंने बचाने के लिए मैंने बहुत सारे जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह जो है थैलिया है इसमें मिट्टी भरी विए इसमें पपीते का मैंने डाल लगता था जिसका रिजल्ड मुझे भी अच्छा मिला और सारे पौदे निकल गए मैंने ऑनलाइन बीजा बंगाया था तो इसके पौदे मैंने प्लांटेशन कर द नगाद होंगा किनारे जिससे की आने वाले दो-चार सालों बाद जो है फल मिल सके जो केमिकल यूज नहीं होता आज कल के जो फाल होते हैं पपीते वगएरा इसमें केमिकल बहुत ज्यादा यूज होते हैं जैसा कि सब को पता है और मैं और यह मेरा फल एक पेड़ है वो और रोज के परसेंटेज निकाले तो एक दो फल मिल जाता है जो कि पेट के लिए और हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है तो और भी बहुत सारी चीजे आज का वीडियो मैं सिर्फ इसलिए बना रहा हूं कि मैंने जो सोचा मैंने किया तो काम को सोचने और समझने से नहीं होता है उसको करना पड़ता है उसको करना पड़ता है जब तक उसका रेजल्ट ना जाए तब तक करना पड़ता है तो मेरा सिर्फ कहने का मतलब यह है कोई काम चोटा नहीं होता तो आपको समझना यह होगा जैसे मैंने एक छोटे से चोटे से एडिया से मैंने अभी घर की चीजों को यूज़ करने के लिए काम आज का वीडियो सेटेजिए और प्रॉब करते रहें और पेज को फॉछ करें आपना चैनल को सक्राइब करीए अभी मैं अवझी कमेड़ी ट॥ चैनल कर रहा हूं जो भी 478 ौइन मैं उन से सभी से रिकवेस्ट कर रहा हूं कि यह हैं अभी teak मैं जो है उसको आप està कि रहा लोगों का आता है लाइक पर दिस्लाइक में आता है तो जहां तक मुझे सभी लोगों करो फिद्ध कहा कि आप स्पे काम करूं तो अप लोगer सपोर्ट करते रहें ताकि मैं और भी अच्छे कंटेंट डाल सकूं, और भी वीडियो बनियाद डाल सकूं, अपने आडियास डाल सकूं, आप सभी के भी आडियास डाल सकूं, तो मेरा यही मतलब है आज के वीडियो बनाने का धन्यवाद.